ऑलराइट, तो यहाँ पे मेरे पास 43 इंच की एक टीवी जो कि फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ आती है, Smart TV है और इसकी प्राइसिंग सिर्फ मुझे पड़ी है साढ़े बारह हजार रुपए। मैं कह सकता हूं यार 43 इंच की चीपेस्ट टाइप की टीवी आपको देखने के लिए मिलती है और ये है infinix की 43 Y1 वाली टीवी। इसको मैंने यार खुद के पैसों से Flipkart से ऑर्डर करा, वन डे डिलीवरी इसके अंदर देखने को मिल गई, काफी दिन से यूज कर रहा हूं। आज की वीडियो में आपको बताता हूं किस तरीके का आपको ये टीवी देखने को मिलता है। अनबॉक्सिंग की अगर बात करूं तो यार Flipkart वाले ओपन बॉक्स डिलीवरी दे रहे हैं, मेरा तो एक्सपीरियंस नहीं रहा अनबॉक्सिंग का, लेकिन हाँ Flipkart वाले बंदे ने अनबॉक्स करके देख लिया कि टूटा हुआ तो नहीं है टीवी। अब एक चीज आपको बता दूं, अगर टूटा हुआ निकलता है ना तो वो उसी टाइम वापस लेके नहीं जाएगा, टेक्नीशियन विजिट करेगा, उसके बाद वो वेरीफाई करेगा, उसके बाद ही वापस जाता है। अगर यहाँ पे अगर मैं बताऊं तो बॉक्स इस तरीके का काफी बड़ा सा 43 इंच का देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको लिखा हुआ भी मिल जाएगा Infinix smart TV 43 Y1 लिखा हुआ देखने को मिलता है। अगर अनबॉक्स करें तो सबसे पहले इसके अंदर दो स्टैंड देखने को मिल जाएंगे, एक व्हाइट पन्नी में आया, एक आपको ब्लू पन्नी में मिला, पता नहीं क्यों। बाकी उसी के अलावा आपको वॉल माउंट भी इसी के अंदर इन द बॉक्स मिलता है, टीवी रखा हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। उसी के अलावा इसके अंदर आपको एक और पर्चा मिलता है जिसके अंदर आपको रिमोट मिल जाएगा, उसके साथ लगने वाली बैटरी भी देखने को मिल जाएगी, साथ ही साथ स्क्रू मिलते हैं जो कि आप स्टैंड लगा सकते हो, एंड उसी के अलावा मैनुअल एंड आपको वारंटी गाइड भी। अब देखो बिल्ड और डिजाइन के बारे में बात कर ली जाए तो मैं बहुत ज्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, मतलब यार चौदह हजार रुपए के टीवी के अराउंड अगर मैं बात करूं तो प्योर प्लास्टिक का पूरा बिल्ड आपको देखने को मिलता है। अब देखो जो टीवी का बिल्ड है प्लास्टिक वाला है, लेकिन क्वालिटी काफी बेटर दी गई है, फिनिश वगैरह काफी सही देखने को मिलती है, एकदम टिंच टाइप की आपको देखने को मिलेगी। फ्रेमलेस वाला डिजाइन आपको देखने को मिल जाता है, साइड के फ्रेम्स देखोगे तो प्लास्टिक के ही देखने को मिलते हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी लगती है। बैक में थोड़ा सा आपको खुरदुरा खुरदुरा पैनल मिलता है, बाकी बैक में आपको काफी सारे पोर्ट्स वगैरह भी देखने को मिल जाते हैं। एक तरफ आपको देखने को मिल जाएगा कि दो एचडीएमआई पोर्ट मिलता है जिसमें से एक ई ए आर सी को सपोर्ट करता है, साथ ही साथ आपको ईथरनेट का पोर्ट मिल जाएगा, three point five M M jack का आपको पोर्ट देखने को मिल जाता है, लैन का पोर्ट आपको देखने को मिलता है। दूसरी तरफ आपको यार एवी का इनपुट देखने को मिल जाता है, दो इनपुट वहां पे देखने को मिलते हैं, एंड उसी के अलावा यूएसबी 2.0 का भी सपोर्ट आपको मिलता है। ओवरऑल मैं कहूंगा यार प्लास्टिक क्वालिटी है लेकिन अच्छी यहाँ पे यूज करी गई है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से कोई भी दिक्कत मुझे यहाँ पे नहीं लगी, लेकिन यार जो स्टैंड इसके साथ दो ठो दिए जाते हैं ना, उनकी क्वालिटी खासकर मुझे काफी बुरी लगी। मतलब यार एक तो स्क्रैचेस वगैरह भी थोड़े बहुत लगे हुए थे उस स्टैंड के अंदर, और बहुत ही हल्के स्टैंड मुझे यहाँ पे लगे, मतलब उसकी क्वालिटी थोड़ी बेटर करी जा सकती थी। अब देखो मैंने आपको बताया Smart TV यहाँ पे है, लेकिन इसके अंदर एंड्रॉइड का सपोर्ट नहीं मिलता है। इसके अंदर आपको कूलीटा ओएस करके कोई ओएस यहाँ पे दिया गया है जो कि है एक कंपनी ने डेवलप करा हुआ है, चाइनीज वाली है, वो ओएस आपको मिलता है। एक चीज तो यहाँ पे आपको क्लियर कट बता दूं कि अलग से आप ऐप इंस्टॉल वगैरह करना चाहोगे तो वो आप नहीं कर पाओगे, और इसके अंदर जितने गिने चुने ऐप्स आपको दिए गए हैं वही ऐप्स इसके अंदर रहेंगे। देख लो जैसे आपको प्राइम वीडियो, यूट्यूब, जी, जी फाइव का, सोनी फ्लिक्स का, आपको प्लेक्स, इरोस नाउ, आज तक वगैरह देखने के लिए मिलता है। इसी तरीके से इसका एक ऐप स्टोर भी आपको देखने को मिल जाएगा जिसके अंदर अलग-अलग थोड़े बहुत ऐप्स देखने के लिए मिलते हैं। लेकिन आपको बता दूं इसके अंदर हॉटस्टार आप नहीं चला सकते, नेटफ्लिक्स वगैरह आप इसके अंदर नहीं चला पाओगे, उसका प्री इंस्टॉल्ड आपको ऐप्स नहीं मिलते हैं और अलग से आप नहीं डाल सकते। हालांकि इसके अंदर एक ब्राउजर देखने के लिए मिल जाता है जो कि क्यू जे वाई करके ब्राउजर है। इसके अंदर आपको एक क्विक शॉर्टकट्स वगैरह देखने को मिलते हैं कुछ वेबसाइट में जाने के लिए, जैसे गूगल, हॉटस्टार, ट्विच हो गया, सन नेक्स्ट, आल्ट वाला जी, वूट वगैरह, जिसके एप्लीकेशन आपको इसके अंदर नहीं इंस्टॉल मिलते हैं, आप यहाँ से डायरेक्टली जा सकते हो। लेकिन यार इसका जो थोड़ा सा मैं कहूँ ना इंटरफेस है इतना अच्छा नहीं है। एक तो कर्सर करके माउस आता है, वो कभी कभी सही से वर्क नहीं करता है, थोड़ा सा लैग वाला सिस्टम देखने को मिलता है ब्राउजर के अंदर, तो इतना ज्यादा मजा एक्सपीरियंस जो है नहीं आता है। उसी के अलावा इसके अंदर कोई भी वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट आपको नहीं देखने को मिलता है। फोर जीबी की रोम देखने को मिलती है जो कि इंटरनल मेमोरी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। उसी के अलावा सिंगल बैंड वाईफाई को ही सपोर्ट करता है एंड इसके अंदर ब्लूटूथ का सपोर्ट आपको नहीं मिलता है। तो रिमोट यहाँ पे स्मार्ट वाला इतना कोई कवो नहीं है, आईआर वाला रिमोट ही आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। और रिमोट मैं कहूंगा काफी अच्छा है, मतलब स्मार्ट रिमोट की वाइब आपको जरूर से देता है। मिनिमल से बटन है, चाहे वो आगे पीछे करने के लिए हो। क्विक शॉर्टकट्स बटन भी मिलते हैं जिसमें यूट्यूब आपको एक ब्राउजर एंड प्राइम वीडियो का मिल जाएगा। तो काफी इजीली रिमोट मैं कहूंगा वर्क करता हुआ आपको मिलता है। रिमोट भी स्ट्रेंथ भी काफी अच्छी, मतलब अगर मैं आपको इस तरफ भी करके दिखा रहा हूं ना, देखो काफी इजीली चल रही है। बाकी इसके अंदर आपको कास्टिंग का भी फीचर मिल जाता है, आईफोन से भी कास्ट कर सकते हो, एंड्रॉइड से भी आप कास्ट कर सकते हो, यानी स्मूथली चल रहा है, इतना मैं जरूर से कहूंगा। बाकी डिस्प्ले की बात रही तो 43 इंच की आपको यहाँ पे डिस्प्ले मिलती है। अब यहाँ पे आपको बता दूं फ्रेमलेस वाला डिजाइन जरूर से आपको देखने को मिलेगा। बेजल्स वगैरह काफी पतले हैं, दोनों ही साइड में मुझे पतले लगे हैं। अब ये एलईडी टीवी देखने को मिलती है तो इसका व्यूइंग एंगल जो है ना बहुत ही सही आपको देखने को मिलेगा। चाहे आप एकदम कोने से देखो, दोनों में ही तरफ आपको एंगल्स काफी अच्छे देखने को मिलते हैं। कलर्स वगैरह में ज्यादा शिफ्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे मैं बताऊं ये फुल एचडी टीवी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। इसके अंदर 4K का सपोर्ट आपको नहीं मिलता है, यूट्यूब वगैरह में आप 4K वीडियो नहीं चला सकते हो। साथ ही साथ एचडीआर का भी सपोर्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो आप देखो कलर्स वगैरह की अगर मैं बात करूं तो यार वही ट्यूनिंग आपको टिपिकल वाली इन्फिनिक्स वाली देखने को मिलती है, मतलब कलर्स वगैरह आपको काफी विविड टाइप के देखने को मिलेंगे। इवन मैंने यार सेटिंग्स वगैरह चेंज करके भी देखी, लेकिन ज्यादा फर्क आपको वहां पे नहीं पता चलेगा। चेहरा वगैरह अगर आप देखोगे, कोई भी क्वालिटी देखोगे, थोड़ा सा रेडिश ट्यून आपको थोड़ा ज्यादा उसके अंदर देखने को मिलता है। वाइब्रेंट फोटोज वगैरह निकल के आती है, कलर्स वगैरह कॉन्ट्रास्टिनेस ठीक आपको देखने के लिए मिलेगा। एकदम एकदम नेचुरल वाला कलर्स वगैरह नहीं देखने को मिलता है, वो हल्का सा फेर बदल जो कि आपको देख के हाँ अच्छा लगे कि भाई कलर्स वगैरह काफी पॉप होके काफी अच्छे निकल के आ रहे हैं, उस टाइप का यहाँ पे मुझे यहाँ पे ये लगा है। क्वालिटी मैं डिस्प्ले वाइज कहूंगा 43 इंच के वाइज और प्राइसिंग को लेके मैं कहूंगा ना तो भाई मुझे एक नंबर की यहाँ पे लगी है। बाकी नीचे आपको बॉटम फायरिंग 20 वॉट के यार स्पीकर्स भी मिल जाते हैं जो कि डॉल्बी को भी सपोर्ट करते हैं। क्वालिटी वगैरह मैं कहूंगा यार डिसेंट सी आपको देखने को मिलती है। बेस वगैरह इतना कुछ एक्सपेक्ट मत करना, 50% तक यहाँ पे जो वॉल्यूम है काफी सही एकदम क्रिस्प आती है, लेकिन 50 से ऊपर लेके जाओगे बहुत ज्यादा लाउड हो जाती है, वहां पे वॉइस थोड़ी सी फटने लगती है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं यार प्राइसिंग के हिसाब से, अगर आपको ये तेरह हजार रुपए के अंदर देखने के लिए मिलती है, जो कि मुझे तो देखने को मिल गई बारह पांच सौ रुपए की, और उस प्राइस रेंज में 43 इंच की एक फुल एचडी टीवी होना बहुत ही सही चीज मेरे हिसाब से है। मतलब स्मार्ट फंक्शन भी आपको काफी देखने के लिए मिल जाते हैं। और अगर आप चाहते भी हो ना कि वो पूरे वाले फंक्शन हो तो आप एंड्रॉइड वाली वो या अमेजॉन की फायर टीवी स्टिक भी खरीद सकते हो जो कि 4K वाली आती है। आप उसको लगा के सारे ऐप्स वगैरह जितने भी है ना, नेटफ्लिक्स हो गया, हॉटस्टार हो गया, सबको ही डाल सकते हो और भी ज्यादा Smart TV को बना सकते हो। लेकिन अगर आप नॉर्मल डिश वगैरह वाली अपनी टीवी देखना चाहते हो तो उसके लिए मैं कहूंगा काफी सही है। अब मैंने इसको पर्सनली यार सीसीटीवी के लिए लिया हुआ है और इतनी सस्ती प्राइस रेंज में आई तो सोचा यार एक टीवी का रिव्यू भी आपके लिए कर देता हूं। फिलहाल तो काफी ज्यादा मजेदार मुझे लगा है। आप मुझे जरूर से कमेंट करके बताओ आपको किस तरीके की टीवी लगी है, कोई क्वेश्चन है इसके बारे में कमेंट करके पूछ सकते हो यार। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर से करना। मिलता हूं आपको एक और वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye.